अगर आपके बाल सफ़ेद हो गए हैं तो पहला, प्यास ना लगे या ज़रूरत ना हो तो भी हमेशा पानी पिएं। सबसे बड़ी स्वास्थ्य समस्याएं और उनमें से ज़्यादातर शरीर में पानी की कमी से होती हैं। दूसरा, शरीर से अधिक से अधिक काम लें। शरीर को हिलाना चाहिए, भले ही केवल पैदल चलकर या तैराकी या कोई भी खेल से। तीसरा सुझाव, खाना कम करो। अधिक भोजन की लालसा को छोड़ दें, क्योंकि ये कभी भी अच्छा नहीं होता। आप अपने को वंचित न करें, लेकिन मात्रा कम करें। प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट आधारित खाद्य पदार्थों का अधिक प्रयोग करें। चौथा सुझाव, जितना हो सके वाहन का प्रयोग तब तक ना करें जब तक कि अत्यंत आवश्यक ना हो। आप कहीं जाते हैं, किराना लेने, किसी से मिलने या किसी काम के लिए, अपने पैरों पर चलने की कोशिश करें। लिफ्ट एस्केलेटर का उपयोग करने की बजाय सीढ़ियाँ चढ़ें। पांचवा सुझाव, क्रोध छोड़ो, चिंता छोड़ो, चीज़ों को नज़रअंदाज करने की कोशिश करो। विक्षोभ की स्थितियों में स्वयं को शामिल ना करें। वे सभी स्वास्थ्य को कम करते हैं और आत्मा के वैभव को छीन लेते हैं। सकारात्मक लोगों से बात करें और उनकी बात सुनें। छठा सुझाव, सबसे पहले पैसे का मोह छोड़ दें। अपने आसपास के लोगों से खूब मिले जुलें, हंसे बोलें। पैसा जीने के लिए बनाया गया है, जीवन पैसे के लिए नहीं। सातवां सुझाव, अपने आप के लिए किसी तरह का अफसोस महसूस ना करें और ना ही किसी ऐसी चीज़ पर जिसे आप हासिल नहीं कर सकते। इसे अनदेखा करें और इसे भूल जाएं। आठवां सुझाव, पैसा, पद, प्रतिष्ठा, शक्ति, सुंदरता, जाति की ठसक और प्रभाव, ये सभी चीज़ें हैं जो अहंकार भर देती हैं। विनम्रता वह है जो लोगों को प्यार से आपके करीब लाती है। नौवां सुझाव, अगर आपके बाल सफ़ेद हो गए हैं तो इसका मतलब जीवन का अंत नहीं है, यह एक बेहतर जीवन की शुरुआत है। आशावादी बने, यादों के साथ जिएं, यात्रा करें, यात्रा का आनंद लें, यादें बनाएं। दसवां सुझाव, कोई भी व्यंग्यात्मक बात ना करें, चेहरे पर मुस्कुराहट बनाकर रखें। अतीत में चाहे आप कितने भी बड़े पद पर हों, वर्तमान में उसे भूल जाएं और सबसे मिलजुल कर रहें। धन्यवाद।